जहीं दोस्तों आसा करता हूँ सभी मेरे मितरगड अच्छ होंगे, दरसल दोस्तों आप सभी मितरगड मेरी इस बात से पूरी तरीके से एग्री करेंगे कि कोई फाइटर जेट कितना भी ज़्यादा अत्याधूनिक हो, कितना भी ज़्यादा कैपेबल हो, जब तक उसके इल जाओ में रहता है लेकिन अब 2023 के समाप तो होते होते तेजस फाइटर जेट के पास एक नया और बिल्कुली एडवांस electronic warfare suit और एक नया weapon package होगा और यही कारण है दोस्तों अपने advance हतियार package के साथ भारत का तेजस फाइटर जेट रसिया के सुखोई 35 fighter jet के पास आकर खड़ा हो जाएगा और इसकी capability हर मामले में SU-35 के पराबर की होगी क्योंकि दोस्तों भारत का सोधेसी fighter jet तेजस नई electronic warfare system और नई weapon package के test के साथ गुजरने वाला है और इसके साथ कई सारे jammer और guided missile का भी तेजस के साथ परिक्षण किया जाएगा जिसके बाद सोधेसी fighter jet तेजस के पास अत्यादुरिक हात्यारों का package होगा जैसा कि तेजस NK-1A रसिया की R-73 guided missile को fire करने में सक्षम है और इसके अलावा python और डर्वी जैसे हवा से हवा मार करने वाली missile के साथ भी तेजस fighter jet लेकिन दोस्तों आप तेजस fighter jet के साथ भारत में बनी अस्त्र जैसी missile को भी जोड़ दिया जाएगा जो कि रसिया की R-77 missile से काफी जादा advance है और वहीं बात की जाए हवा से हवा में मार करने वाली missile होगी ये सबी वही हत्यार के package है जो Sweden के griffin fighter jet में लगाए गए हैं और इनी weapon system की मदद से griffin fighter jet को रसिया की fighter jet का hunter कहा जाता है Sweden की दरब से और दोस्तों कहीं ना कहीं बात की जाए तो नए radar system और नए electronic warfare system और नए weapon package के साथ भारती तेजस fighter jet ना सिर्फ किसी भी fighter jet को टकर देने के लिए तयार है बलकि Chinese fighter jet को पूरी तरीके से धूल चटाने को भी ready है